lakhisarai पुलिस को मिली बड़ी सफलता। 2 सालों से फरार चल रहे नक्सल प्रदीप साव को चानन थाना क्षेत्र के महुलिया गांव से गिरफ्तार किया है। एसपी पंकज कुमार को गुप्त सूचना मिली थी कि नक्सली प्रदीप साव महुलिया गांव में आया हुआ है। इसी सूचना पर एएसपी अभियान मोतीलाल के नेतृत्व में एसएसबी और चानन थाना क्षेत्र की पुलिस ने छापेमारी कर नक्सली प्रदीप साव को गिरफ्तार किया है। प्रदीप साव पर चानन थाना क्षेत्र में 2022 में महुलिया निवासी राजेंद्र यादव एवं उसके पुत्र के अपहरण में शामिल था। एएसपी मोतीलाल ने बताया कि प्रदीप साव हार्डकोर नक्सली अरविंद यादव का खास सहयोगी है। फिलहाल ये झारखंड में नक्सली संगठन के लिए काम कर रहा था। पुलिस पूछताछ के बाद गिरफ्तार नक्सली को जेल भेज दिया है। क्या कुछ कह रहे हैं एएसपी मोतीलाल, देखिए इस रिपोर्ट।
अभी जैसा कि लोकसभा चुनाव के वजह से लगातार जिला पुलिस बल और एसएसबी के द्वारा जिले में विभिन्न थाना क्षेत्रों में अभियान तेजी से चलाया जा रहा है। उसी क्रम में एक गुप्त सूचना प्राप्त हुई कि एक व्यक्ति महुलिया गांव में आया हुआ है, जो कि पहले से पिछले 2 सालों से फरार है। इसी क्रम में पुलिस अधीक्षक महोदय से यह सूचना को साझा किया गया, जिसके अंतर्गत उनके निर्देशानुसार एक टीम की गठन की गई, जिसमें एसएसबी और जिला पुलिस बल और चानन थाना अध्यक्ष के नेतृत्व में और महुलिया गांव में छापामारी अभियान किया गया बीते रात्रि में, जिसमें एक व्यक्ति संदिग्ध अवस्था में भागते हुए पाया गया और जब उसको पकड़ा गया तो उसकी पहचान प्रदीप साव, पिता रामचंद्र साव, ग्राम महुलिया, जो 13/22 कांड संख्या चानन थाना अंतर्गत यह 2 सालों से फरारी था। 13/22 2 वर्ष पूर्व इस जिले में एक घटना हुई थी, जिसमें रामजी यादव और उसका बेटा धर्मवीर यादव को नक्सलियों ने महुलिया गांव से अपहरण किया था, जिसमें करीब 20 की संख्या में नक्सली आए थे, जिसमें मुख्य रूप से अरविंद यादव, अर्जुन कोड़ा, बालेश्वर कोड़ा, इन सभी की संलिप्तता थी। सुरक्षा बलों के दबाव के कारण नक्सलियों ने सर्वप्रथम रामजी यादव को गिरफ्तारी से मुक्त, जो अपहरण से मुक्त किया। उसके बाद दबिश को और तेजी से बढ़ाया गया, जिसके कारण उसके बेटे को भी नक्सलियों ने छोड़ दिया और सकुशल वो लोग दोनों बाप और बेटा वापस आए और उसके पश्चात लगातार नक्सल विरोधी अभियान को जारी किया गया।
प्रदीप साहब का क्या रोल था सर उसमें?
प्रदीप साव बेसिकली अरविंद यादव का खास रहा है और ये पहले भी यह पुलिस और सुरक्षा बलों की सूचना नक्सलियों को दिया करता था। साथ ही साथ इसका सामान, लॉजिस्टिक सपोर्ट जो भी होता था वो नक्सलियों को पहुंचाता था।
अभी क्या है सर?
वर्तमान में यह जो जैसा कि हम लोग को पूछताछ से पता चला कि यह झारखंड में था और वर्तमान परिदृश्य में यदि कहा जाए कि इनकी संलिप्तता नक्सलियों के साथ नहीं है, उसे इनकार हम लोग नहीं कर सकते हैं। उसके बारे में हम लोग पूछताछ कर रहे हैं। फिलहाल इसके साथ कोई और सामान वगैरह हमको प्राप्त नहीं हुआ है।
कुल कितने मामले दर्ज हैं सर इस पर?
कुल एक मामले दर्ज है।
एक मामला।
Thank you.
Thank you.